उत्तरप्रदेश में भातिय जंदा पार्टी के निताओं का विरोध करने पर किसानों पर हुए जानलेवा हमले के खिलाफ आज देज भर में विरोध प्रदर्शन हुए इसी के तहए दिल्ली स्थित यूपी भवन पर दिल्ली के चातर नौजवान, महिला और सब्वे समाच के लोगों ने रोश प्रदर्शन किया इस प्रदर्शन में मुक्यतोर पर यूवा कॉंग्रेस, राश्ट्रे लोग दल और वाम दल से जुड़े जन संगठनों ने हिस्सा लिया पुलिस ने पूरे यूपी भवन को च्छावनी में बदल दिया था उसके बाद भी अलग अलग संगठन जत्थों में यूपी भवन तक पहुंचने में काम्याब रहे लेकिन पुलिस ने सभी प्रदर्शन कारियों को बसों में भर लिया और उन्हें अलग अलग थानों में ले गए ये प्रदर्शन कारी यूपी हमले के सभी आरोपियों की गिरफतारी और पीडितों के मुआफ़े की मांग कर रहे थे उन्हों ने यूपी और केंदर की बीजेपी सरकार के खिलाफ नारेबाजी की اور इस पूरे हमले के लिए बीजेपी की सरकार और उनके मंतरीयों को दोशी बताया प्रदर्शन कारियों ने कहा कि लखिंपूर खिरी की घटना से बीजेपी सरकार का अंकार सामने आया है आखिर क्या है ये पूरा मामला उत्तरप्रदेश के लखीमपूर खिरी में शांधीपूरों प्रदर्शन कर रहे किसानों पर 3 अक्टूबर को एक क्रूर और अमानवी हमला हुआ किसानों का आउरोप है कि भाजपा के किंद्र ग्रह राज्यमंत्री अजे मिश्रा टेनी उनके बेटे उनके चाचा और अन्य गुंडों से जुड़े वाहनों का एक काफिला कई प्रदशनकारियों को कुचल गया बताया जा रहा है कि किंद्र ग्रह राज्य मंत्री अजे मिश्रा टेनी के बेटे आशीश मिश्रा ने एक किसान को गोली मार कर उसकी हत्या कर दी इस घटना में चार किसानों की मौत हो गई है और करीब दस अन्ने गंबीर रूप से घायल हो गए है तराई किसान संगठन और SQM नेता तेजिंदर सिंग विर्क भी गंबीर रूप से घायल हुए है खबर है कि इस क्रूर हमले के बाद किसानों को जवाबी कारवाई के लिए उकसाया भी गया और भाजपा नेता के वाहनों को तोड़ दिया गया मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक इसमें चार किसानों के अलावा एक पत्रकार रमन कश्यप और अजय मिश्वर के ड्राइवर समेत कुल तीन बीजेपी कारेकरताओं की मौत की पुष्टी हुई है वहीं दूसरी और विपक्ष भी सरकार की आलोशना कर रहा है सुमवार को मौके पर जानी की कोशिश करने वाले सभी प्रमुक विपक्षी दलों के नेताओं को रोक दिया गया अत्वा हिरासत में ले लिया गया अब देखते हैं कि प्रशासन ने अभी तक इस पूरे मुद्दे पर क्या किया लखीमपुर खिरी में हुई हिंसा के मामले में पुलिस ने दो F.I.R. दर्च की है और वहां मौझूद अपर पुलिस महानी देशक प्रशान्त कुमार ने समाचार एजिंसी भाशा को बताया कि मैं घटना स्थल पर ही हूँ इस मामले में दोनों पक्षों की तरफ से F.I.R. हुई है अभी विस्तित जानकारी उपलब नहीं है क्योंकि यहां इंटरनेट विवस्था काम नहीं कर रही है उन्होंने कहा कि शीगर ही मीडिया को विस्तित जानकारी उपलब कराई जाएगी किसान नेताओं का कहना है कि किसानों के सत्याग्रे को बरबरता पूर्ण कुछला गया है यह कोई तरीका नहीं है और यह लोकतंत्र की हत्या के अलावा और कुछ नहीं है आज दिन भर की गर्मा गर्मी के बाद आखिर कार किसानों की मांग के आगे सरकार जुकी और दोनों पक्षों में समझाता हुआ जिसमें धारा 302 और 120 B के तहत मंत्री और उनके बेटे के उपर F.I.R. दर्ज हुई मृत किसानों को 45 लाग मुआवजा और सरकारी नौकरी और जख्मी किसानों को 10 लाग का मुआवजा देने का आश्वासन दिया गया है साथी पूरी घटना की हाई कोर्ट के जच से जाच कराने की बात भी कही गई है न्यूस क्लिक इस पूरे मसले पर अपनी नजर बनाये रखेगा अभी के लिए सिर्फ इतना ही देखते रही है न्यूस क्लिक